हेलो दोस्तों, sociology classes में आप सबका स्वागत है आज हम discuss करने वाले है theories of origin of caste system के बारे में मतलब caste system कैसे origin हुआ, कैसे आया ये सारे theories आज हम discuss करने वाले है तो पहले देखते हैं कि आज के इस class में हम कौनसी कौनसी topics पर ज्यादा focus करने वाले है पहले हम देखेंगे कि what is caste, मतलब caste क्या है उसके बाद features of caste system, फिर देखेंगे theories of origin of caste मतलब बहुत सारे theories है जो caste system को कैसे आया, caste system के बारे में describe करते है उन में से हम mainly 5 theories है, जिनको देखेंगे the divine origin, kormo and transmigration, occupational theory, tribes and religious theory और family and marriage ये सारे चीजों को आज हम details में cover करेंगे अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो चैनल को subscribe कर लेना और like और share करना मत भूलिएगा यहाँ पर इस चैनल पे आपको sociology के related सारे videos मिलेंगे सारे playlist बना दिये गये हैं, आप playlist खोल कर भी study कर सकते हैं कोई भी exam हो, यह सारे exam के लिए बहुत important है, बहुत help होगा तो चलिए आज का class शुरू करते हैं तो पहले देखते हैं कि caste क्या है, caste actually क्या है caste, Latin word, caste से आया है या फिर हम Portuguese was caste से भी इसको link कर सकते हैं इनका meaning है pure, lineage, या फिर pure stock, या फिर race इन सारे चीजों से हम caste को relate कर सकते हैं race से भी हम caste को relate कर सकते हैं, lineage से भी relate कर सकते हैं और pure, caste को एक purity के हिसाब से इसको define किया जाता है अब देखते हैं कि caste का definition क्या है वैसे तो caste का बहुत सारे definition है आपको बहुत सारे books में बहुत सारे definitions मिलेंगे लेकिन सारे definition में कुछ ना कुछ कमिया है, खामिया है मैंने कोशिश की है कि एक ऐसा definition हो जहापर आपको सारे चीजों का सामारी मिले कि caste originally में क्या है caste is a form of social stratification characterized by endogmy hereditary transmission often includes of a style of life मतलब caste एक ऐसा social stratification है मतलब society में एक ऐसा भाग है जहापर endogmy main criteria हो जाता है endogmy का मतलब है किसी भी caste के अंदर ही marriage करना इसको endogmy कहा जाता है फिर हो जाता है hereditary transmission मतलब एक इनसान से दूसरे इनसान तक कैसे चीजे पास होंगी ये caste define करता है ये एक style of life है caste एक style of life है मतलब हर caste का अलग-अलग style होता है उनका रहन-सेन अलग होता है उनका जो rituals होंगे उनका ओचीज अलग होंगे उनका occupations मतलब उनका पेशा जो है उनका काम करने का तरीका ये सारे चीजे caste के हिसाब से divide किये गए है उनका social interaction का तरीका मतलब एक दूसरे का से मिलने का जो तरीका वो लोग कौन सी चीज कर सकते है कौन सी चीज नहीं कर सकते है ये सारे चीजे caste के basis पर ही हम define करते है और सबसे बड़ा जो चीज है हम caste में देखते है वो है purity and pollution मतलब कोई भी चीज pure है या फिर polluted है या फिर कोई भी बेक्ति प्यूर है या फिर polluted है ये सारे चीजे हम caste में ही देखते है caste ही हमें ये सारे चीजों को define करने में मदद करती है अब देखते है features of caste के बारे में पहला feature है membership of a caste is compulsory and not a matter of choice मतलब किसी भी caste में membership ये एक compulsory चीज है मतलब आप by birth इसको मिलते है आपको बाइबार्त ये मिलता है आपका पास कोई choice नहीं है कि आप भ्रह्मन में जन्मेंगे या फिर शुद्र में जन्मेंगे या फिर शत्रिय में जन्मेंगे आपके पास कोई choice नहीं है ये choice के basis पे नहीं होता ये आपका birth के basis पे ही होता है इट इस practically impossible for individuals to change their caste हम कभी भी अपना caste को या फिर जाती को change नहीं कर सकते हमें ये चीज follow करना ही होता है हम अपने हिसाब से change नहीं कर सकते हमें बाइबार्त जो मिलता है उसी को हम आगे बढ़ा सकते है उसी से हमें काम करना होगा उसी से हमें संतूष्ट रहना होगा Each caste boosts of a peculiar tradition of culture and tries to preserve it tenaciously मतलब कोई भी caste हो वो अपने जो culture है उस culture को उस tradition को आगे बढ़ाएगा उसको preserve करेगा उसके next generation के लिए एक generation से दूसरी generation को ये pass किया जाता है फिर caste system जो है वो एक individual member का काम नहीं होता है सभी मिलकर एक साथ ये caste को follow करते है यहाँ पर हम mainly कौन सी कौन सी चीज़े पर ज्यादा emphasize करते हैं हमारा food का matter हो मतलब food कैसे लेते हैं कौन सी food लेंगे हमारा marriage का system हमारा divorce का system हमारा birth के बाद हम कौन सा rituals करेंगे depth के वक्त हम कौन सा rituals करेंगे ये सारे चीज़े caste में define किया जाता है caste के हिसाब से ही हमें ये सारे चीज़े करनी पड़ती है आज काल भी हम modern जमाने में भी देखते हैं ये सारे चीज़ों को हम follow करना ही पड़ता है क्योंकि हमारा caste system इस तरीके से ही हमारा चलता है अब देखते है theories of origin of caste system मतलब caste system कैसे origin हुआ caste system कैसे आया वैसे तो बहुत सारे theories है caste system को define करने के लिए बहुत सारे theories होती है लेकिन हम सबको नहीं पड़ेंगे हम देखेंगे कि इंदिया के census 1931 में कास्ट को समझने के लिए कास्ट को include करने के लिए mainly 5 theories को माना गया था 5 origin of caste के theories को मन्यता दी गई थी उन 5 को आज हम details में study करेंगे पहला है the divine origin कॉर्मो एंड ट्रांस माइग्रेशन occupational theory tribes and religious theory और आखिर में family and marriage इन सारे चीज़ों को आज हम detail में cover करेंगे तो पहले देखते है the divine origin divine origin है किया divine origin का मतलब है किसी एक divine person या फिर पोरोश या फिर एक creator जो हमारा पूरा दुनिया को संसार को बनाता है वो कैसे हमारा society को बना है उसके हिसाब से देखना ये जो divine origin है ये रीग बेदा के पोरोश शुक्तु में बताया गया है वाम पे इसको mainly define किया है उसके बाद इहां से बहुत सारे books में इसको pass on किया गया है यहाँ पर किया बताया जाता है यहाँ पर mainly बताया जाता है कि हमारा जो ये दुनिया है ये एक पोरोश एक primeval creator है वो सृष्टी करता है उसके जो शरीर के अंग है अंग के हिसाब से हमारा जो लोग है वो तयार किये गये है जो भ्रामीन से भ्रामीन से उसके माउट से create हुए है उसके माउट से जनम हुए है और शत्रियस होए है उनके arms से वश्यस हो गए है उनके थाई से और शुद्रस हो गए है उनके feet से ये चारो जो वर्न होते है जो काश्ट होते है ये सारे वर्न कही ना कही वो प्रिमिवल creator या फिर पोरोश से ही create होते हैं यहाँ पर हमें अच्छी तरीके से एक चीज याद रखनी हो यहाँ पर जो एक फिप्त बर्ण है दलिद बर्ण वो नहीं है क्योंकि उनके हिसाब से सिर्फ चारी बर्ण है वो प्रिमिवेल िए डिवाइन ओरीजिन को धर्म शास्त्र स्मृतिश और पुरानाज में मान्यता दी गई है वो लोग भी इसको मानते हैं बहुत सारे religious texts या फिर जो religious authorities है शास्त्रस है पुरानाज है ये सारे चीज़े divine origin of caste system को मानते हैं उनके हिसाब से हमारा caste system प्रिमिवेल creator से या फिर पोरोष से ही तयार हुआ है उनके body के parts से ही तयार हुआ है उनके हिसाब से वो लोग मानते हैं कि ये जो God है या प्रिमिवेल creator है ये creator ही हमारा सब कुछ define करते हैं भगवान के निर्देश से या फिर God के निर्देश से ही ये caste बने है या फिर उन्होंने खुद बनाया है या फिर उनका चाहने से ये तयार हुआ है इसलिए वो लोग इसको blindly follow करते हैं फिर देखते है कर्मा and transmigration यहाँ पर कर्मा का बहुत ज्यादा importance है इस थियोरी में कर्मा के हिसाब से caste system को समझाया गया है ये mainly एक थियोरी ऐसा थियोरी है जो caste system को justify करता है मतलब caste system अच्छा है या फिर किस तरीके से function करता है ये हमें समझानी की कोशिश करता है ये origin तो थोड़ा बहुत बताता है लेकिन ये mainly justify करता है कि caste system अच्छा है इस system के बज़े से हमारा society नॉर्माली चल रहा है कर्मा के हिसाब से हम जो भी highest rank, middle rank या फिर lowest rank है ये सारे हमारे कर्मा के हिसाब से या फिर हमारा action के हिसाब से ही define होता है हम पिछले जनम में एक इनसान का status, life status, lifestyle ये सारे चीज़े उसके पिछले जनम में ही decide हो जाते हैं वो पिछले जनम में अगर अच्छा काम करेगा तो उसे अच्छया ही यहाँ पर मिलेगा अगर वो उस जनम में बुरा किया है तो इस जनम में उसको वो चीज भुकतना होगा कर्म का main theory ही है वो जो भी पिछले जनम में किया है वो ही आप आसन होगा उसके बज़े से ही उसको अच्छा होगा या फिर वो enjoy करेगा या फिर सफर करेगा ये सारे चीज़े वहां से ही decide होके आती है फिर देखते है occupational theory, occupational theory का मतलब है हमारा occupation के basis पे मतलब हमारा काम के basis पे कैसे caste system को define किया गया है caste system origin हुआ है कैसे बताया गया है ये चीज नेसफेल बोलके एक theorist थे उन्होंने इसको पहले दिया था उनके हिसाब से occupation as the loan factor for the development of caste system मतलब caste system जो create हुआ है वो हमारे occupation के basis पे ही बना है occupation ही हमारा एक मात्र कारण है जिसके बजे से caste system बना है पहले के जमाने में तो कोई भी तरीके का प्रिश्ठूट नहीं होता था जब भी प्रिश्ठूट आया तब से ही ब्राम्मिन्स बनना चालू हो गए पहले इतना पूजा आर्चना नहीं था धीरे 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 अमारे society में पूजा आर्चना start हो गए जब पूजा आर्चना ज्यादा हो गया तो भ्राम्मिन्स जो एक जाती है वो बन गया के वो ही लोग इस चीज़ को पूजा करेंगे फिर धीरे धीरे करके इसके इर्दगिर्द ही बाकी काष्ट बनने लगे कि नहीं ये सबसे बड़ा काष्ट है भ्राम्मिन सबसे बड़ा काष्ट है क्योंकि ये पूजा आर्चना करता है ये भगवान के साथ हमको मिलाता है इसकी बेज़े से ये सबसे बड़ा काष्ट हो गया फिर बाकी जो लोग है वो लोग भी इसको भ्राम्मिन्स को बड़ा प्रोटेक्ट करेगा हमारा शत्रियस फिर जो बिजनेस क्लास है कौन बिजनेस करेगा वो बिजनेस करेगा वैश्य और जो बाकी सारे काम है इन तीनों जातियों को काश्ट को जो सर्व करेगा वो होगा शुद्र इस तरीके से ओकूपेशन के बेसिस पे हमारा सुसाइटी मे caste system बना यहाँ पर हमें याद रखना होगा कि हमारा जो caste system है वो ब्राम्मिन से ही बनता है ब्राम्मिन के perspective से ही हम देखते हैं हम कभी भी दलित या फिर untouchable के perspective से नहीं देखते हैं हर वक्त हम ब्राम्मिन के perspective से ही सारे origin को study करते हैं फिर देखते हैं हमारा tribes and religious theory मतलब tribes से कैसे हमारा caste तयार हुआ ये जरा देखते हैं बहुत पहले हमारे पास सिर्फ tribes होते थे नॉर्माली हर जगा पर tribes ही मिलती है लेकिन tribes धिरे-धिरे कैसे हमारे religion में हिंदू religion में adjust होते गए ये एक बहुत ही एक important चीज है sociological perspective से कास्ट जो भी tribes है वो लोग gradually और silently धिरे-धिरे एकदम tribes से कास्ट में involved होते गए most of the lower or exterior cast of today who are formally tribes आजकल जो हम lower caste देखते हैं वो लोग mainly tribes थे ये tribes ही धिरे-धिरे lower caste बन गए जो लोग पहले से ही हिंदू में थे वो लोग खुद को बड़े बताने लगे और जो लोग बाद में include होते रहे जैसे tribes लोग जब include होते लगे तो उनको नीचे के हिस्से में रखा गया उनको lower caste बना दिया गया Herbert Risley ने चार processes बता है कि कैसे tribes से caste में transform हो रहे थे लोग या फिर कैसे tribes से caste में लोग transform हुए है उन्होंने चार processes बताए है जिस तरीके से हमारा society में tribes से caste बनने लगे पहला जो है जो leading man थे tribes में मतलब जो भी आगे का या फिर जो भी सरदार थे वो सारे लोग धिरे-धिरे करके society में adjust होने लगे और खुद को independent landed proprietors के हिसाब से बताने लगे वो लोग खुद को एक अच्छी position पर established कर गए के नहीं हम उस position में नहीं रहेंगे tribe में जो बड़ा position है उससे धिरे-धिरे shift होके उनके पास जगा थी जमीन थी वो लोग एक अच्छे इंसान बन गए उन्होंने अपने caste में खुद का एक जगा बना लिया खुद का फिर कुछ जो tribes थे वो लोग हिंदू religion में घुल मिल गए उन्होंने खुद को वैश्नब्स बना लिये मतलब उनके हिसाब से वो लोग वैश्नब्स है वो लोग वैश्नब्स की तरह ही रहेंगे उन्होंने अपना जो tribal नाम है नेम्स थे वो भी गीबाप कर दिया उन्होंन हिंदू society में हिंदू religion में अपने आपको mix कर लिया और खुद को वैश्नब्स बना लिये फिर कुछ tribes ऐसे थे या फिर कुछ tribes के section या लोग थे जो लोग खुद को हिंदूइजम में enroll कर लिये मतलब हिंदूइजम में वो लोग आगे हिंदूइजम में आके वो लोग हिंद आपको शत्रियस में कुछ लोग वैश्यस में और कुछ लोग शुद्रस में खुद को establish कर लिये फिर कुछ लोग है जो अपने आपको convert कर लिये हिंदूइजम में वो लोग एड़्जास्ट नहीं वो लोग totally अपने आपको convert कर लिये उच्जय के हम अब Tribe नहीं रहे हम अब हिंदूइजम में convert हो गए लेकिन वो लोगो ने अपना जो tribal designation है वो designation नहीं छोड़ा ओस Tribal designation को रखे हैं लेकिन फिर भी वो लोग हिंदुईजम में convert होके हिंदुईजम का जो पूरा काम है या फिर जो धर्म पालन करते हैं जो पूजापाट करते हैं वो सारे चीज़ करने लगे लेकिन उन्होंने अपने tribal designation भी बजाए रखा था फिर देखते हैं हमारा जो आखरी theory है वो है family and marriage का theory मतलब family और marriage के basis पे कैसे society में caste system आया यह कैसे caste system function करता है family और marriage के हिसाब से हमारा caste system के सबसे बड़ा जो principle है वो है principle of exogamy मतलब हमारे society में हम जब भी शादी करेंगे अपने relatives में शादी नहीं करेंगे हम relatives के बाहर ही शादी करेंगे यह चीज हमारा caste system का basis है इसके इसाब से ही हमारा जो शादी, family, marriage, kinship यह सारे चीज़ चलती है यह एक taboo है इस taboo के बज़े से ही हमारा society में जो लोगों में relationship ये सारे चीज़े kinship, relationship ये सारे चीज़े चलती है ये हमको prohibition of marriage में help करता है कि किसके साथ शादी करना है किसके साथ शादी नहीं करना है कौन सी गोत्र में शादी करना है कौन सी गोत्र में शादी नहीं करना है ये सारे चीजे हमें बताता है इसकी बज़े से ही हमारा जो कास्ट सिस्टम है ये बज़ाय रखता है कि हम किस किस कास्ट कौन से कास्ट से शादी कर सकता है इसकी बज़े से हमारा कास्ट सिस्टम बज़ाय रहता है सुसाइटी में फिल वो लोग प्रेक्टिस करते हैं हम घर म कौन सा करते है या फिर purity कौन सा चीज है कब purity होगा कब pollution होगा lower caste को कैसे caste system के बाहर रखा जाता है फिर हम जो inter caste dining या फिर inter caste marriage ये सारे चीजों को हम avoid करते हैं कि नहीं बहुत सारे जो एक दूसरे से caste कभी भी एक साथ खाना नहीं खा सकते वो लोगों के बीच में marriage नहीं हो सकता है ये सारे चीज़े हमें कार्ष सिस्टेम ही बताता है इसलिए फेमिरे एंड मेरेज के basis पे कार्ष सिस्टेम को समझना बहुत जरूरी है आशा करता हूँ आपको आज का क्लास अच्छा लगा होगा अगर क्लास अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं अगले क्लास में तब तक अच्छे रहे शुवस्त रहे और दोस्तों में प्यार बाठते रहे जैहिन